Jharkhand में Ramgarh जिले के डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट में फर्जी चेक से ग्यारह लाख रुपए गबन का मामला उजागर हुआ है। यहां दो फर्जी चेक से इस फर्जीवाड़े को अंजाम दिया गया। फिलहाल उपायुक्त ने इस मामले में केस दर्ज करा दिया है। गबन का खुलासा तब हुआ जब नाजीर ने चेक को एस बी आई की शाखा में क्लियरेंस के लिए भेजा था। बैंक ने पूर्व में ही निकासी होने की बात कहकर चेक वापस कर दिया। इस मामले में उजागर होने के बाद अधिकारियों में हड़कंप मचा हुआ है। जानकारी के मुताबिक दोनों चेक एक ही सीरीज के हैं। एक चेक से चार लाख छियासी हजार रुपए तो दूसरे चेक से आठ लाख पैंतालीस हजार रुपए निकाले गए। इन चेकों पर जिले में पदस्थ कार्यपालक दंडाधिकारी संजय कुमार के फर्जी हस्ताक्षर और मुहर भी मौजूद है और दोनों चेक से कोलकाता की दो अलग अलग शाखाओं से पैसे निकाले गए हैं। हालांकि मामले को तूल पकड़ता देखकर बैंक ने चार दिन बाद पैसे लौटा दिए हैं। वहीं फर्जीवाड़ा करने वाला अभी भी गिरफ्त से बाहर है।
देखिए, सरकारी खाते से अवैध निकासी का एक मामला सामने आया है, जिसको लेकर के Ramgarh थाने में एक प्राथमिकी भी दर्ज कराई गई है, जिसमें कुल लगभग ग्यारह लाख इकतीस हज़ार रुपए की अवैध निकासी चेक के माध्यम से की गई है। जैसा कि बताया गया है संबंधित विभाग और अधिकारी के द्वारा कि सेम चेक नंबर जो कि उनके पास मौजूद है उससे वो निकासी की गई है। कलकत्ता में ये निकासी की गई है इन दो चेक्स के माध्यम से, दो बार में ये निकासी हुई है। तो इसमें पूरा मामला जो है वो अनुसंधान भी इसमें चल रहा है और जितने भी तमाम बिंदु हैं अनुसंधान के और जिन भी लोगों की इसमें संलिप्तता होगी उनके खिलाफ निश्चित तौर पर कार्रवाई करेंगे।